शुरुआत करते हैं mydearloser age of seventeen part two की। पीच अपने फ्रेंड के साथ स्कूल जा रही होती है, फिर वहाँ पर कॉपर आता है और वो उससे बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए वेट कर रहा था। फिर वो तीनों जा रहे होते हैं, तभी पीच को कुछ आवाज़ सुनाई देती है। जब वो पीछे मुड़कर देखते हैं तो फिर वो देखते हैं कि वहाँ पर कुछ बाइक्स हैं और उन पर एक लड़का बैठ कर आ रहा है और जो वो लड़का होता है वो होता है मशरूम यानी कि ओ। फिर ओ अपनी क्लास में जाता है तो फिर जिसके दोस्त होते हैं उससे पूछ रहे होते हैं कि तुम्हारे ग्लासेस कहाँ हैं, तो फिर वो बताता है कि अब मैं कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ करता हूँ। उनकी क्लास में टीचर आती है तो फिर ओ अपनी सीट पर जा रहा होता है और उसकी टीचर उसे रोक लेती है। फिर वो टीचर ओ से पूछती है कि तुमने क्या किया है, तो फिर ओ बोलता है कि मैं पहले जैसा ही हूँ, बस मैं थोड़ा और हैंडसम हो गया हूँ। टीचर बोलती है कि जब तुमने अपना हैंडसम लेवल ऊपर किया है तो फिर अपने मार्क्स भी ऊपर करना। फिर उनके टीचर बताते हैं कि अगले महीने एक स्पोर्ट्स कंपटीशन होने वाला और मैं चाहता हूँ कि तुम सारे उसमें पार्टिसिपेट करो। थोड़ी देर बाद फ्री टाइम में सन और इन बास्केटबॉल खेल रहे होते हैं। फिर एनाम वहाँ पर आती है और उन दोनों को बुला रही होती है, तो फिर वो बोलते हैं कि हम थोड़ी देर बाद में आएंगे। जब एनाम वहाँ से चली जाती है तो फिर उसके पीछे इन जाता है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर सन भी आता है, तो फिर एनाम उन दोनों को देखती है और पूछती है क्या तुम दोनों ट्विंस हो, क्योंकि तुम्हारे ब्रेसलेट शूज़ सेम दिख रहे हैं, क्या तुम डेट कर रहे हो। फिर वो सब क्लास में जाते हैं तो फिर जो उनका लीडर होता है वो बताता है कि पीच हमारी वाइस लीडर है। थोड़ी देर बाद वो लीडर जाता है कॉपर के पास और उससे पूछता है क्या तुम 400 मीटर रेस में पार्टिसिपेट करोगे। कॉपर के साथ उसके दोस्त होते हैं तो फिर वो बोलते हैं हाँ ज़रूर करेगा, क्योंकि ये लास्ट ईयर का चैंपियन है। वो बोल रहे होते हैं कि कोई भी नहीं है जो कि कॉपर को हरा सके रेस में। वहाँ पर ओ भी होता है और ये सारी बातें सुन रहा होता है। थोड़ी देर बाद पीच ओ से मिलती है और उससे बोलती है कि हमने इस सेमेस्टर में बात नहीं की आपस में। फिर दोनों बात करते हैं तो फिर पीच बोलती है कि अब तुम पहले वाले मशरूम नहीं रहे, तो फिर वो बोलता है ऐसा नहीं है। फिर पीच उससे पूछती है कि तुमने ग्लासेस क्यों नहीं पहने, तुम उनमें क्यूट लगते हो। पीच ओ से पूछती है क्या तुम मेरी हेल्प करोगे, तो फिर ओ बोलता है मैं करना चाहता हूँ पर तुम्हारा जो बॉयफ्रेंड है वो पसंद नहीं करेगा। सन एक जगह पर बात कर रहा होता है लीडर से, तो फिर उससे बोल रहा होता है कि तुम चीयर लीडिंग ग्रुप ज्वाइन कर लो। बोलता है कि मैं सोच कर बताऊंगा। जब वो वहाँ से चला जाता है फिर वहाँ पर एनाम आती है और वो उससे बोल रही होती है कि तुम्हारा डिसीजन क्या है, चीयर लीडिंग ग्रुप में शामिल होगे या नहीं। सन बोलता है कि मैं शामिल तो होना चाहता हूँ पर यहाँ पर जो लड़के हैं वो सोचेंगे कि मैं वीक हूँ या फिर गे हूँ। एनाम बोलती है कि तुम बहुत ज़्यादा सोचते हो। वो पीपोंग के साथ बैठा होता है और वहाँ पर उसके दोस्त भी होते हैं। तो फिर वो पूछ रहा होता है क्या मेरा कोई चांस है कि मैं उसकी अटेंशन ले सकता हूँ। तो फिर उसका दोस्त बोलता है कि अगर तुम्हें उसकी अटेंशन पानी है तो फिर तुम्हें कूल दिखना होगा। वो पूछता है कि मैं कैसे कर सकता हूँ, तो फिर उसका दोस्त बताता है कि तुम स्पोर्ट्स कंपटीशन में पार्टिसिपेट करो और उसमें चैंपियन टाइटल जीतो। उसका दोस्त बोलता है कि तुम एक बार खुद सोचो कि एक लड़की किसे चूज़ करेगी, एक हेल्पर को या फिर एथलीट को। अगले दिन सन पार्टिसिपेट कर लेता है चीयर लीडिंग ग्रुप में, तो फिर वहाँ पर इन भी होता है और एनाम उससे पूछ रही होती है कि तुम क्या करोगे, तो फिर वो बोलता है कि मुझे नहीं पता। एनाम सन से बोल रही होती है कि तुम चीयर लीडिंग ग्रुप में शामिल हो जाओ, तो फिर वो पहले मना करता है। फिर एनाम उससे बोल रही होती है कि तुम शायद डर रहे हो, मना कर रहा होता है। फिर सन उससे बोलता है कि अगर मैंने पार्टिसिपेट कर लिया तो फिर तुम मुझे क्या दोगी। एनाम बोल रही होती है कि तुम्हें सारे स्टेप्स याद करने होंगे, तो फिर सन बोलता है हाँ मैं कर लूँगा, बस तुम याद रखना कि जब मैं ये ज्वाइन कर लूँगा तो फिर तुम्हें मुझे कुछ देना होगा।
रेसिंग ट्रैक पर कॉपर कुछ लड़कों के साथ रेसिंग की प्रैक्टिस करने जा रहा होता है। फिर वहाँ पर ओ आता है और वो भी अपना नाम उस प्रैक्टिस के लिए लिखवाता है। सारे स्टूडेंट ओ को देख रहे होते हैं तो फिर एनाम सन से बोल रही होती है, क्या ओ ये कर पाएगा? वहाँ पर पीच भी होती है तो फिर सन उससे बोल रहा होता है कि तुम किसे सपोर्ट करोगी? तो फिर पीच थोड़ा सोचती है और बोलती है कि कॉपर को। रेस स्टार्ट होती है तो फिर कॉपर लीड बना लेता है और जो ओ होता है वो उसका पीछा कर रहा होता है, पर लास्ट में जाके कॉपर रेस जीत जाता है और जो ओ होता है वो सेकंड आता है। बच्चे बोल रहे होते हैं कि इसमें कुछ भी एक्साइटिंग नहीं था क्योंकि कॉपर हमेशा जीतता है, उसे कोई भी नहीं हरा सकता। तो फिर इस बात पर थोड़ी सी उदास हो जाती है पीच। वो पीपोंग के दोस्तों के साथ होता है और उन्हें रेस के बारे में बता रहा होता है। जब वो बताता है कि कॉपर रेस जीत गया तो फिर वो सारे गुस्सा होने लग जाते हैं। सन इनके घर पे होता है और वो उसे स्टेप्स सिखा रहा होता है। अगले दिन पीच स्कूल में कुछ पेंट कर रही होती है और वो थोड़ी उदास होती है। वहाँ पर ओ भी होता है। जब वो देखता है कि वो उदास है तो फिर वो साइड में जाता है और उसे मैसेज करने लग जाता है। थोड़ी देर बाद पीच बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। अगले दिन स्पोर्ट डे की शुरुआत होने जा रही होती है तो फिर सन, इन और पीच मिलके एक परफॉर्मेंस देते हैं। थोड़ी देर बाद उन्हें पता चलता है कि जो उनकी तरफ से रेस में पार्टिसिपेट करने वाला है उसके पैर में चोट लग गई है। तो फिर जो उनका लीडर होता है वो रेसर चेंज कर देता है, वो उसकी जगह पर ओ को चुन लेता है। फिर वो रेस की तैयारी कर रहा होता है, उसके पास पीच आती है और वो उसे सॉफ्ट ड्रिंक देती है। थोड़ी देर बाद रेस स्टार्ट होने जा रही होती है। कॉपर सबसे आगे होता है रेस में और जो ओ होता है वो बहुत ज़्यादा पीछे होता है। तो फिर अचानक से वो सारे पल याद कर रहा होता है जब जब उसे कॉपर ने परेशान किया होता है। फिर ओ को गुस्सा आ रहा होता है और अचानक से उसकी स्पीड तेज़ हो जाती है और फिर वो रेस जीत जाता है। रेस के बाद वो अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट कर रहा होता है। थोड़ी देर बाद इन बोलता है कि किसी ने कहा था कि अगर मैं पार्टिसिपेट करूँगा तो फिर वो मुझे कोई रिवॉर्ड देगी। फिर इन बताता है कि एनाम ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि अगर मैं पार्टिसिपेट करूँगा तो फिर वो मुझे रिवॉर्ड देगी। सन उन दोनों को देखकर थोड़ा अपसेट हो जाता है। इन एनाम को सी फूड लाने के लिए कहता है तो फिर जब एनाम जाती है फिर उसके पीछे पीछे इन भी जाता है। सन भी ड्रिंक्स लेने के लिए कहीं चला जाता है तो फिर वहाँ पर वो अकेला होता है और वो पीच की तरफ देख रहा होता है। फिर पीच एक फ़ोन पिक करने के लिए बाहर जाती है, उसके पीछे पीछे ओ भी जाता है। फिर वो पीच के साथ बैठ जाता है और उसे अपना मेडल देता है और कहता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे लिए ये मेडल अपने पास रखो। फिर ओ वो मेडल पीच के गले में डाल देता है। तो फिर पीच उससे बोल रही होती है कि तुम्हें पता है ना कि हम दोनों सिर्फ फ्रेंड हैं। तो फिर ओ बोलता है हाँ। फिर ओ बोलता है कि मैं सिर्फ प्रूव करना चाहता हूँ कि मैं लूज़र नहीं हूँ। वहाँ पर कॉपर भी होता है और वो उन दोनों को देख लेता है। फिर थोड़ी देर बाद जब कॉपर पीच को घर छोड़ने के लिए जाता है तो फिर उससे बोलता है क्या तुम्हें मेरी फीलिंग्स के बारे में ज़रा भी परवाह नहीं है? पीच उससे ज़्यादा कुछ नहीं कहती और वो अपने घर के अंदर चली जाती है। इन सन और ओ को अपने घर पर ले जाता है ताकि वो वहाँ पर रेस्ट कर सके। अगले दिन एनाम एक लिस्ट लेकर आती है और वो अपने दोस्तों को दिखाती है। वो साइंस डे के लिए लिस्ट होती है। एनाम के ग्रुप में कॉपर और पीच भी होते हैं। तो फिर कॉपर बोल रहा होता है क्यों ना हम क्यों ना हम एक साइन पोस्ट बनाएं इंग्लिश में। तो फिर पीच कहती है ये बहुत ही पुराना आइडिया है। फिर वो बोलता है क्यों ना हम फॉरेनर का इंटरव्यू करें और उनसे हमारे साइन पोस्ट के बारे में पूछें और हम अपने थाई साइन पोस्ट के बारे में उन्हें बताएं। तो फिर पीच बोलती है ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इस बात पर कॉपर काफ़ी गुस्सा होता है और वहाँ से चला जाता है। फिर उसके पीछे पीच भी जाती है। इन और एनाम बात कर रहे होते हैं तो फिर उन दोनों को देखकर सन थोड़ा अपसेट हो जाता है और वो वहाँ से चला जाता है।
दिन वो ट्रिप पे जा रहे होते हैं तो फिर पीच अपनी दोस्त के साथ एनाम के दोस्तों के साथ बैठी होती है। वो काफ़ी मज़े कर रहे होते हैं तो फिर कॉपर पीच को अपनी वाली सीट पर बुला लेता है। पीच वहाँ पर जाती है अपने दोस्त के साथ, फिर वो दोनों बातें कर रहे होते हैं। तो फिर कॉपर उन दोनों से कहता है कि तुम थोड़ी शांति रखो क्योंकि मैं सोना चाहता हूँ। एनाम और इन दोनों एक साथ बैठे होते हैं तो फिर एनाम सन से पूछती है, तुम ठीक तो हो ना? सन बोलता है कि मेरे फेस पे सनलाइट पड़ रही है। तो फिर एनाम उससे सीट एक्सचेंज कर लेती है। कॉपर सो जाता है तो फिर पीच दूसरे कंपार्टमेंट में जाती है जहाँ पर ओ होता है। फिर पीच ओ के साथ बैठती है और वो रूबिक सॉल्व कर रही होती है। फिर कॉपर जाग जाता है और वो पीच को ढूंढ रहा होता है। जब वो दूसरे कंपार्टमेंट में जाता है और वो पीच और ओ को साथ में देखता है तो फिर उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। उसके बाद वो सारे एक एक्वेरियम में जाते हैं तो फिर कॉपर पीच को कहीं ले जा रहा होता है पर पीच मना कर देती है। सन और एनाम दोनों एक पिक ले रहे होते हैं साथ में, पर बीच में इन आता है तो फिर एनाम उससे बोलती है कि मैं सन के साथ एक पिक लेना चाहती हूँ प्राइवेट में। फिर इन उन दोनों की पिक ले रहा होता है तो फिर वो थोड़ा सा उदास हो जाता है। सारे लंच करने के लिए जा रहे होते हैं, फिर वहाँ पर एनाम नहीं होती तो फिर सन बोलता है कि मैं एनाम को लेकर आता हूँ। फिर वो दोनों बातें कर रहे होते हैं तो फिर एनाम उससे पूछती है क्या तुम गर्लफ्रेंड चाहते हो? तो फिर वो बोलता है हाँ। फिर एनाम उससे बोलती है कि तुम मेरी फीलिंग्स के बारे में जानते हो कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। सन बोलता है कि तुम मेरी सिर्फ एक फ्रेंड हो। फिर सन बताता है कि तुम्हें पता है कि मैं दूसरे लड़कों की तरह नहीं हूँ, जो सन होता है वो एक गे होता है। सन एनाम से कहता है कि तुम मेरी हमेशा बेस्ट फ्रेंड रहोगी। फिर वो सारे लंच कर रहे होते हैं तो फिर ओ सबको सॉफ्ट ड्रिंक दे रहा होता है। फिर इन उससे बोलता है क्यों ना तुम ये सॉफ्ट ड्रिंक जाके पीच को दो। वो सॉफ्ट ड्रिंक लेता है और वो वहाँ पे दे देता है। जब वो वापस आता है तो फिर उससे कह रहा होता है कि मैं तो मजाक कर रहा था। इस बात पर कॉपर गुस्सा होने लग जाता है और उसकी लड़ाई हो जाती है पीच से। पीच एक बीच पर बैठी होती है तो फिर ओ वहाँ से जाता है और वो जाके पीच के पास बैठ जाता है और वो उससे बोल रहा होता है कि मुझे लगा था कि तुम डॉल्फिन देख रही हो। फिर ओ बोलता है क्या तुम डॉल्फिन की आवाज़ सुनना चाहती हो, मैं उन्हें निकाल सकता हूँ। वो फिर उनकी आवाज़ निकालता है और बोलता है कि हम डॉल्फिन की लैंग्वेज को यूज़ करके बातें कर सकते हैं। वो डॉल्फिन के साउंड निकालता है और वो पीच से पूछता है तो फिर पीच कुछ मीनिंग बता देती है जो वो नहीं बता पाती, फिर वो ओ उन्हें बताता है। ओ लास्ट में एक साउंड निकालता है और पीच उसका मीनिंग नहीं बता पा रही होती। फिर ओ उसे बताता है कि इसका मतलब है I like you. फिर वो दोनों बीच के किनारे चल रहे होते हैं। फिर वहाँ पर कॉपर आता है और वो पीच को अपने साथ ले आता है। तो फिर वो बोल रहा होता है कि तुम्हें सिर्फ ओ की चिंता है। तो फिर पीच उसे बोलती है कि अब सब कुछ हो चुका है पर तुम सारा ब्लेम किसी और पर रख देते हो। कॉपर गुस्सा हो रहा होता है और बोल रहा होता है कि सारी गलती मेरी है कि तुम और वो दोनों हाथ पकड़ कर चल रहे थे बीच पे। पीच वहाँ से चली जाती है तो फिर कॉपर ओ के पास जाता है और वो उसे पीटने लग जाता है। शाम को एनाम अपने दोस्तों के साथ बैठी होती है, वहाँ पर ओ नहीं होता। फिर थोड़ी देर बाद एनाम पीच के पास जाती है, वहाँ पर उसकी फ्रेंड भी होती है। एनाम कॉपर के बारे में पूछती है तो फिर पीच बताती है कि हमारी थोड़ी लड़ाई हो गई है। तो फिर एनाम उससे बोलती है क्या कोई और लड़का है जिसके लिए तुम्हारे दिल में फीलिंग्स हो? तो फिर जो पीच की फ्रेंड होती है वो बोलती है कि मैं समझ गई हूँ कि तुम किसके बारे में बात कर रही हो, मैं इसकी मदद करती हूँ जवाब देने में। वहाँ से ओ भी गुजर रहा होता है तो फिर वो लड़की बोलती है कि ये रियल लाइफ है और ओ पीच को डिज़र्व नहीं करता है, ये दोनों कपल नहीं हो सकते।
पीच इस बारे में कुछ भी नहीं बोलती है और वो शांत रहती है। तो फिर ओ वहाँ से चला जाता है। इन और सन एक साथ सो रहे होते हैं। तो फिर सन जाग रहा होता है और वो इनकी तरफ बढ़ता है और वो उसे किस करने जा रहा होता है। तभी इनकी आंखें खुल जाती है और जो सन होता है वो पीछे मुड़ जाता है। अगले दिन सन और इन एक दूसरे से दूर होते हैं और वो बात नहीं कर रहे होते। थोड़ी देर बाद सारे लोग फोटोग्राफ के लिए इकट्ठे होते हैं, पर वहाँ पर ओ नहीं होता। पीच एक जगह पर खड़ी होती है, फिर वहाँ से ओ गुजर रहा होता है। फिर वो ओ को रोकती है और उससे बोलती है कि मेरी मॉम मुझे पिक करने के लिए आएंगी, क्या तुम हमारे साथ जाना चाहोगे? तो फिर ओ मना कर देता है। सब लोग वापस जा रहे होते हैं। तो फिर एनाम और इन एक साथ बैठे होते हैं। फिर वहाँ पर सन आता है और वो वहाँ से चला जाता है। पीच कॉपर से बात नहीं कर रही होती। अगले दिन पीच ओ से मिलती है स्कूल में, पर ओ उसे इग्नोर कर देता है। जो ओ का टीचर होता है वो परेशान होता है क्योंकि जो ओ के मार्क्स होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। तो फिर उससे बोल रहा होता है कि मैं तुम्हें इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ, अभी एक कंपटीशन होने वाला है एथलेटिक का और मैं चाहता हूँ कि तुम उसमें पार्टिसिपेट करो। फिर वो टीचर ओ से पूछ रहा होता है कि तुम्हें क्या हुआ है, तो फिर ओ बताता है क्या मेरे जैसे कोई प्रेजेंट से बेटर बन सकता है फ्यूचर में। फिर उसका टीचर बोलता है कि तुमने ये कैसे सोचा, अगर तुम फाइट करो और हार जाओ तो फिर हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे क्योंकि तुमने ट्राई किया, बट अगर तुम ट्राई ही ना करो इससे बुरा और क्या होगा। थोड़ी देर बाद ओ अकेला बैठा होता है, फिर वहाँ पर सन जाता है और वो उसे बातें करने लग जाता है। फिर ओ उसे बताता है सारी बातें। अगले दिन एनाम, सन और इन एक जगह पर आए होते हैं पढ़ने के लिए। तो फिर सन थोड़ी देर के लिए कहीं चला जाता है। फिर वो जाके पीच के पास बैठता है। फिर पीच उससे पूछती है कि यहाँ पर ओ भी आया है, तो फिर वो मना कर देता है। तो फिर सन पूछता है कि तुम मेरे फ्रेंड के बारे में क्या सोचती हो, तो फिर पीच बताती है जब मैंने पहले सोचा था तो फिर उसके लिए कोई चांस नहीं था, पर जब मैंने उसे जाना तो फिर मुझे लगा कि वो बहुत ही अच्छा लड़का है। पीच बताती है कि मेरा और कॉपर का ब्रेकअप हो गया है। फिर थोड़ी देर बाद सन उसे बताता है कि बीच पर क्या हुआ था ओ के साथ। अगले दिन पीच ओ के घर पर जाती है और उससे पूछ रही होती है कि तुम मुझे अवॉइड क्यों कर रहे हो। फिर पीच बोलती है कि मुझे पता है जो भी बीच पे हुआ है। ओ बोलता है कि मेरे जैसे को कभी भी चांस नहीं मिलेगा तुम्हारे लिए। पीच बोलती है कि जैसा मैंने तुम्हें पहले देखा था, मैंने नहीं सोचा था कि मैं आज भी वैसा ही देखूंगी, पर मैं तुम्हें आज अलग नज़रिए से देखती हूँ। वो पीच से बोलता है कि तुम्हारे लिए तो ये फ़न है, किसी के इमोशन के साथ खेलना, किसी को होप देना। पीच बोल रही होती है कि पहले मैं सीरियस नहीं थी, पर मैं अब सीरियस हूँ और मेरे दिल में फीलिंग्स है तुम्हारे लिए। वो बोलता है कि तुम मुझे होप देना बंद करो। तो फिर पीच गुस्सा होती है और वो बोलती है कि अब से मैं तुम्हें कभी भी नहीं देखूंगी, और उसका मैटर वहीं फेंक कर चली जाती है। वो घर में अकेला बैठा होता है और वो रो रहा होता है। फिर वहाँ पर उसकी मॉम आती है और वो उसे समझाती है। फिर वो पीच से मिलने के लिए जाता है और वो उसे सॉरी बोल रहा होता है, पर पीच कुछ भी नहीं सुन रही होती। वो बताता है कि मैंने तुम्हारी फ्रेंड और तुम्हारी बातें सुन ली थी, तुम्हारी फ्रेंड बोल रही थी कि मैं तुम्हें डिज़र्व नहीं करता हूँ और तुमने इस बात को नेगोशिएट करने के लिए कुछ भी नहीं कहा था। वो पीच से बोलता है क्या तुम मुझे एक और चांस दे सकती हो, तो फिर पीच कुछ भी नहीं बोलती और वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन से ओ अपने कंपटीशन की तैयारी करने लग जाता है। कुछ दिनों बाद वैलेंटाइन डे आने वाला होता है, तो फिर वो एक शॉप पर जाता है और वहाँ पर वो एक लॉकेट खरीदता है। वैलेंटाइन डे आ जाता है, तो फिर कॉपर ने एक रूम को सजाया होता है ताकि वो दोबारा प्रपोज कर सके पीच को। जो पीच की फ्रेंड होती है वो उसे जानबूझकर उसकी क्लास में भेजती है क्योंकि वहाँ पर कॉपर होता है। वो अपनी क्लास में होता है तो फिर उसे अपनी डेस्क पर एक गिफ्ट मिलता है और वो होती है कुकीज़। उसे पता चल जाता है कि ये गिफ्ट उसे पीच ने दिया है, तो फिर वो अपना गिफ्ट लेकर पीच को देने जा रहा होता है।
पीच क्लास में होती है, वहाँ पर कॉपर भी होता है, तो फिर वो दोनों बातें कर रहे होते हैं। फिर वहाँ पर ओ आता है और वो उन दोनों को देख लेता है, तो फिर ओ गुस्से में चले जाता है और वो उस कुकीज़ को डस्टबिन में फेंक देता है। पीच कॉपर की फीलिंग को एक्सेप्ट नहीं करती, तो फिर कॉपर बोलता है क्या तुम ये सब ओ की वजह से कर रही हो? फिर पीच बोलती है मैं किसी ऐसे को चाहती हूँ जो कि मुझे समझता है। कॉपर पूछता है क्या वो मुझसे बेटर है? तो फिर पीच बोलती है ऐसा नहीं है, बट वो मुझे खुश रखता है। फिर पीच ओ की क्लास में जाती है और उससे पूछती है क्या तुमने वो कुकीज़ खा ली जो कि मैंने दी थी? तो फिर ओ बोलता है सॉरी मुझे नहीं पता थी वो तुम्हारी कुकीज़ है, मैंने उन्हें फेंक दिया। जब भी पीच ओ के पास जा रही होती है तो फिर वो उसे इग्नोर कर रहा होता है। कॉपर एक लाइव स्ट्रीम करता है और वो बताता है कि हम दोनों का ब्रेकअप हो गया है और ये सब मेरी वजह से हुआ है। लड़कियाँ होती हैं वो स्ट्रीम देख रही होती हैं और वो बोल रही होती हैं कि ये सारी गलती पीच की है, चलो पीच को सबक सिखाते हैं। वो अपने कंपटीशन में होता है, उसके पास अनाम का मैसेज आता है और वो उसे बताती है कि कुछ लड़कियाँ परेशान करने जा रही हैं पीच को। वो उसका कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं देता, तो फिर जो लड़कियाँ होती हैं वो पीच के पास पहुँच जाती हैं और वो उसे परेशान कर रही होती हैं। फिर वहाँ पर एनाम आती है और वो पीच की हेल्प कर रही होती है, पर वो नहीं कर पाती। थोड़ी देर बाद वहाँ पर ओ आता है और वो फिर उन दोनों की हेल्प करता है। फिर ओ पीच को बता देता है कि मैं वही लड़का हूँ जो कि तुमसे चैटिंग करता हूँ। वो लड़कियाँ वहाँ से चली जाती है, तो फिर जो पीच होती है वो गुस्सा हो रही होती है और वो ओ से बोल रही होती है कि तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला, कोई भी मुझे समझता नहीं है। वो बोलता है कि मैं सिर्फ तुम्हारा फ्रेंड बनना चाहता था। तो फिर पीच बोलती है कि तुम ये मत सोचना कि मैं तुम्हारा बिलीव करूँगी। पीच बोलती है कि मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ, पहले मैं तुम्हें पसंद करने लग गई थी बट अब मैं नहीं करती। अगले दिन वो अपनी क्लास में होता है, वहाँ पर उनकी टीचर बताती है कि थोड़े दिनों में तुम्हारे एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। फिर उनके एग्ज़ाम स्टार्ट होते हैं और वो सारे एग्ज़ाम दे देते हैं। फिर वो चारों बाहर जा रहे होते हैं, तो फिर वहाँ पर उन्हें पीच मिलती है। पीच सबसे एग्ज़ाम के बारे में पूछती है बट वो ओ से बात नहीं करती। अगले दिन एनाम और इन साथ में बैठे होते हैं, तो फिर एनाम उससे पूछ रही होती है कि तुम्हारे और सन के बीच में क्या हुआ है मुझे बताओ। इन उससे बोलता है कि तुम्हें उसका सीक्रेट पता है, मैं भी उसका बहुत अच्छा फ्रेंड बनना चाहता हूँ, मुझे उसकी ज़रूरत है। एनाम बोलती है कि तुम्हें पता है कि हम लेस्बियन या फिर गे नहीं हैं, बट हम किसी से भी प्यार कर बैठते हैं। इन बोलता है मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूँ। तो फिर एनाम बोलती है तुम वो करो जिससे तुम खुश हो। फिर वो दोनों एक जगह पर जाते हैं, तो फिर एनाम थोड़ी देर के लिए कहीं जाती है, वहाँ पर सन आ जाता है। तो फिर सन बताता है कि मुझे एनाम ने बुलाया है। फिर वो दोनों बात करने लग जाते हैं। तो फिर इन सन से बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। इन बोलता है कि तुम इस बारे में ज़्यादा मत सोचो। सन खुश हो जाता है और वो उससे बोलता है कि अगर तुम मुझे डेट करना चाहते हो तुम मेरे साथ फ्लर्ट करो। इन बोलता है कि मुझे फ्लर्ट करना नहीं आता। वो पीपोंग के साथ होता है, तो फिर पीपोंग उससे बोलता है कि पीच तुमसे गुस्सा नहीं है, वो सिर्फ प्रिटेंड कर रही है। वो बोलता है पीपोंग से कि मैं तुमसे बेटर नहीं हूँ। तो फिर पीपोंग बोलता है कि तुम मुझको अपने आप से कंपेयर क्यों कर रहे हो, अगर मैं तुम्हारी तरह बनना चाहूँ तो फिर मैं नहीं बन सकता। पीपोंग बोलता है कि तुम अपनी एडवांटेज को यूज़ करो। फिर वो वहाँ से चला जाता है और वो अपने दोस्तों की हेल्प लेता है और पीच के घर के सामने होता है। फिर वो पीच को सॉरी बोल रहा होता है। पीच अपने रूम में होती है और वो सारी बातें सुन रही होती है और वो हंस रही होती है। पीच बाहर नहीं आती तो फिर ओ वहाँ से चला जाता है। तो फिर पीच थोड़ी देर बाहर निकलती है और वो देखती है कि वहाँ पर कोई नहीं है, बस वहाँ पर उसका मेडल है। फिर पीच उस जगह पर जाती है जहाँ पर पीपोंग रहता है। तो फिर पीपोंग उससे पूछता है कि तुम किससे मिलने आई हो, तो फिर वो बताती है कि मैं ओ से मिलने आई हूँ।
फिर पीपोंग उससे उसका नाम पूछता है, फिर वो बताती है कि मेरा नाम पीच है। फिर पीपोंग उससे पूछता है कि तुम्हारा क्या रिलेशन है ओ से, तो फिर वो बताती है कि मैं फ्रेंड हूँ उसकी। वहाँ पर ओ नहीं होता, तो फिर पीच बोल रही होती है कि मैं यहाँ से जाती हूँ, तभी उसके फ्रेंड उसे रोक लेते हैं। फिर वहाँ पर ओ आता है और वो उन सबसे बोलता है कि तुम मेरी फ्रेंड को तंग मत करो। फिर ओ उन सबसे स्कूटी की कीज़ लेता है और वो पीच के साथ कहीं चला जाता है। पीच ओ के साथ एक जगह पर बैठी होती है, तो फिर पीच उससे पूछती है कि तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला, तो फिर ओ बताता है कि मैं तुमसे बात करना चाहता था, अगर तुम्हें पता होता कि मैं तुमसे बात कर रहा हूँ शायद तुम मुझसे बात नहीं करती। फिर पीच उसे मेडल देती है और बोलती है कि मैं तुम्हारी तरह वीक बनना चाहती हूँ। पीच बोलती है कि हम दोनों कपल बन सकते हैं। फिर ओ वो लॉकेट बाहर निकालता है और बोलता है कि मैंने ये वैलेंटाइन डे पे ख़रीदा था और वो पीच को पहना देता है। पीच कहीं और देख रही होती है तो फिर ओ उसकी तरफ बढ़ रहा होता है, फिर पीच उसकी तरफ देखती है तो फिर ओ रुक जाता है। दोबारा पीच कहीं और देख रही होती है तो फिर ओ उसकी तरफ बढ़ रहा होता है। फिर पीच उससे बोलती है कि तुम क्या चाहते हो, तो फिर ओ बोलता है मैं कुछ भी नहीं चाहता। अचानक से ओ पीच के गाल पर किस कर लेता है। पीच उससे बोलती है कि तुमने ये क्या किया, मैं अपनी मॉम को बताऊंगी। वो दोनों डेटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। इस ड्रामा को I am D B ने सेवन पॉइंट फाइव रेटिंग दी है और माई ड्रामा ने सेवन पॉइंट नाइन रेटिंग दी है। ये ड्रामा टू थाउजेंड सेवनटीन में रिलीज़ हुआ था। इस ड्रामा के नौ एपिसोड्स हैं। ड्रामा की मेन कास्ट है नैनोन कोरापात ने ओ का, जेन रमीदा ने पीच का, चिमोन वचीरावित ने सन का, प्लेम पुरिम ने इनका किरदार निभाया है।